आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 से स्टार्ट करेंगे, एक्सरसाइज 32.2 KC Sinha class 12। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 10 तक कंप्लीट किया था और पिछले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 4 बाय मिस्टेक रह गया था, तो आज के इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 4 भी हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 जो कि पिछले वीडियो में रह गया था, ठीक है ना। देखो क्वेश्चन नंबर 4 में है a die marked 1 2 3 in red and 4 5 6 in green is tossed. Let A be the event, the number is even, and B be the event, the number is red. Are A and B independent? यहाँ पे एक डाई पे 3 नंबर पे रेड कलर का मार्क किया गया है और 3 नंबर पे ग्रीन कलर का मार्क किया गया है, ठीक है ना। किस पे मार्किंग है रेड कलर का वो सुन लो आप। A die is marked 1 2 3 in red, 1 2 और 3 को रेड से मार्क कर दिया गया है और 4 5 6 को ग्रीन से, और उस डाई को टॉस किया जा रहा है। तो 1 से लेकर 6 तक नंबर आ सकता है। तो यहाँ पे दो इवेंट की बात हो रही है। जो पहला इवेंट है ए, वो क्या है, number is even, the number is event, है ना। यहाँ पे जो ए इवेंट है वो क्या है, number is even, number is even, ठीक है। और बी जो इवेंट है वो है बी इवेंट है the number is red, है ना, number is red, number is red, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि इवन नंबर में कौन कौन है, तो देखो 1 2 और 3 को रेड कलर से मार्क किया गया था। हमें बात हो रही है यहाँ पे इवन नंबर की, तो चाहे वो रेड हो चाहे वो ग्रीन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम लोग इवन नंबर लिखेंगे। तो इवन नंबर कौन आएगा, 2 4 और 6, है ना। तो यहां से अगर हम लोग बात करें कि number of element in A कितना हो जाएगा, तो 3 एलिमेंट हो जाएगा। नंबर is red, जो रेड है वो कौन कौन सा है, रेड है 4 5, सॉरी 1 2 3 रेड है, है ना। रेड कलर के जो मार्किंग किया गया था सिर्फ 1 2 और 3 ही रेड था। तो यहाँ पर लिख लेते हैं 1, 2 एंड 3, ये रेड है। तो number of element in B क्या है, इसमें 3 एलिमेंट है, सही है। अच्छा, अब A intersection B की बात कर लेते हैं। तो देखो A intersection B में कौन कौन आएगा, तो A intersection B मतलब जो दोनों में कॉमन हो, तो कॉमन क्या है, सिर्फ 2 ही है, तो यहाँ पे 2 आ जाएगा, ठीक है ना। तो number of element in A intersection B is equal to कितना आ गया, 1। अब आप बोलोगे number of element in A intersection B क्यों निकालें, क्योंकि जब हम लोग बात करेंगे इंडिपेंडेंट इवेंट की, तो ए और बी अगर इंडिपेंडेंट है तो कंडीशन हमें क्या चेक करना है, हमें चेक करना है A intersection B, probability of A intersection B is equal to probability of A into में probability ऑफ बी, ये हमें चेक करना है। इसीलिए हमने सभी का नंबर ऑफ एलिमेंट निकाल लिया। अब सैंपल स्पेस आप समझ सकते हो क्या होगा, 1 2 3 4 5 6, यानी नंबर ऑफ सैंपल स्पेस 6 है। तो बताओ probability of A intersection B कितना हो जाएगा, तो ए इंटरसेक्शन बी में एक एलिमेंट है तो 1/6 हो जाएगा, है ना।
Number of event upon number of sample space, सही है। probability ऑफ ए कैसे निकलेगा, तो ए सेट में कितना एलिमेंट है 3, तो यहाँ पे लिखेंगे 3, और यहाँ पे सैंपल स्पेस कितना है 6, सैंपल स्पेस मतलब total number of outcomes into में। probability ऑफ बी कैसे निकलेगा, इसमें भी एलिमेंट 3 है तो 3/6 हो जाएगा, है ना। तो ये कर जाएगा 3 2 जा 6, ये भी कर जाएगा 3 2 जा 6, तो आप देखोगे 1/6 is equal to 1/4, तो ये बराबर नहीं है एक दूसरे के, सही ना। तो बराबर नहीं तो क्या बोलेंगे, A and B are not independent, not independent, ये इंडिपेंडेंट इवेंट नहीं है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो यहाँ पे जो बुक में हमारे दे दिया है कि इंडिपेंडेंट इवेंट है, जबकि इंडिपेंडेंट इवेंट नहीं है क्योंकि ये बराबर नहीं आया। तो आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 से स्टार्ट करेंगे। तो अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 11। देखो क्वेश्चन नंबर 11 है, a box of oranges is inspected by examining 3 randomly selected oranges drawn without replacement. If all 3 oranges are good, the box is approved for sale, otherwise it is rejected. Find the probability that box containing 15 oranges out of which 12 are good and 3 are bad, है ना, ones will be approved for sale. देखो यहाँ पे बोला ये जा रहा है कि a box of oranges is inspected by examining, है ना, जो ऑरेंजेज का बॉक्स है उसका इंस्पेक्शन किया जा रहा है, सही ना। तो कैसे अप्रूव्ड होगा वो उस बॉक्स को सेल के लिए, तो जो हमारा एग्जामिनिंग है, जो हमारा एग्जामिन करेंगे, है ना, बॉक्स को, उसमें से 3 ऑरेंजेस निकाला जाएगा। अगर वो तीनों ऑरेंजेस, है ना, बढ़िया निकला तो बॉक्स को अप्रूव कर दिया जाएगा सेल के लिए। अब यहाँ पे कंडीशन ये है कि बॉक्स में 15 ऑरेंजेस है, सही ना, और 15 ऑरेंजेस में से 12 ऑरेंजेस बढ़िया है और बाकी के वो बैड ऑरेंजेस है। तो यहाँ पे बोला यह गया कि जो ऑरेंजेस निकाला जाएगा उसको रिप्लेस नहीं किया जाएगा। एक बार मैंने ऑरेंज निकाल लिया तो उसको दोबारा उसमें रखेंगे नहीं, चाहे वो खराब हो चाहे वो बढ़िया हो। तो देखो टोटल ऑरेंजेस 5 है, सॉरी 15 है, तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस हो गया 15। अब बात हो रही है कि तीनों ऑरेंजेज होना चाहिए, गुड ऑरेंजेज होना चाहिए, तो टोटल गुड ऑरेंजेस 12 है और बैड है 3, तो हमारे लिए नंबर ऑफ इवेंट हो जाएगा 12, सही ना। लेकिन यहाँ पे 3 ऑरेंजेस निकालना है बैक टू बैक, एक एक करके निकालेंगे विदाउट रिप्लेसमेंट, ठीक है। तो यहाँ देखो टोटल ऑरेंजेस कितना है, 50 ऑरेंजेस है, है ना, टोटल 15 ऑरेंजेस है, इसमें से 12 ऑरेंजेस गुड है, 12 ऑरेंजेस ये गुड है हमारा, बाकी के जो 3 रह गया, बाकी का जो 3 ऑरेंजेस है वो बैड है, सही ना, वो बढ़िया नहीं है। अब जो इंस्पेक्शन करने आएगा वो क्या करेगा, 3 ऑरेंजेस निकालेगा एक एक करके, तीनों ऑरेंजेस अगर सही निकल गया तो यहाँ पे बॉक्स को अप्रूव कर दिया जाएगा सेल के लिए। तो क्या चांसेस है कि बॉक्स को अप्रूव कर दिया जाए सेल के लिए? इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग probability निकालेंगे कि तीनों ऑरेंजेस गुड निकले, इसकी क्या probability होगी, सही ना। तो यहाँ पे लिखेंगे probability ऑफ किसका, a box to be approved for sale, है ना। यहाँ पर निकालना है क्या कि if all the oranges are good, if all 3 oranges are good, the box is approved for sale, सही ना। तो यहाँ पे हमें यह बताना है कि find the probability that box containing 15 oranges out of 12 are good and 3 are bad ones will be approved for sale. तो यहाँ पे लिखें probability क्या लिखेंगे, approved for sale, approved for sale. तो सेल के लिए अप्रूव्ड कब किया जाएगा, जब तीनों ऑरेंजेस गुड निकले, सही ना। तो अब हम लोग probability निकालना शुरू करेंगे, और हाँ ध्यान रखने कि रिप्लेस नहीं करना है, उसको रखना नहीं है। तो किसके लिए निकाल रहे हैं हम लोग, गुड ऑरेंजेस के लिए। तो यहाँ पे हम लोग 3 ऑरेंजेस निकालेंगे। तो जब आप फर्स्ट ऑरेंजेस गुड निकले इसकी क्या probability है, तो गुड ऑरेंजेस कितना है, 12 है, तो 12 ऊपर रखेंगे और डिवाइड सैंपल स्पेस यानी कि 15 से डिवाइड कर देंगे इनटू। अभी हमने एक ऑरेंजेस निकालने की probability निकाला है। अब जब दूसरे गुड ऑरेंज की probability हम निकालेंगे तो गुड ऑरेंज अब कितना रह गया है, 11, क्योंकि हमने जो एक निकाल लिया तो उसको दोबारा रखेंगे नहीं। तो अब 11 ऑरेंजेस गुड है तो 11 ऊपर लिखेंगे, 15 नीचे, सॉरी टोटल ऑरेंजेस अब 14 रह गया, सही है। फिर इनटू में अब तीसरा ऑरेंजेस गुड होना चाहिए, तो अब गुड कितना रह गया, 11, सॉरी 10, तो यहाँ पर 10 लिखेंगे। अब टोटल ऑरेंजेस 15 नहीं रहा, 14 नहीं रहा, कितना हो गया, 13 हो गया। बस इसको सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ से ये कटेगा कितने बार में, ये हो जाएगा 2 5 जा 10 और 3 5 जा 15, फिर 3 4 जा 12, ये कटेगा 2 टाइम्स 2 और यहाँ पे 7, तो ऊपर में आ जाएगा कितना 44, ऊपर में आ जाएगा 44, नीचे आ जाएगा 13 7 91, 91। तो ये हो गया इसका probability कि बॉक्स को अप्रूव कर दिया जाए सेल के लिए, इसकी क्या probability है, तो 44/91 इसका आंसर होगा। I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 है। क्वेश्चन नंबर 13 देखो, क्वेश्चन नंबर 13, सॉरी 13 नहीं 12, question number 12, an urn contain 10 black and 5 white ball, है ना। एक बोरा है जिसमें 10 black and 5 white ball रखा हुआ है, ठीक है। 2 balls are drawn from the urn one after the other without replacement, है ना। एक एक करके बॉल को निकालेंगे, दो बॉल निकालना है। What is the probability that both drawn ball are black, दोनों बॉल ब्लैक हो, इसकी क्या probability है। तो देखो एक हमारा बोरा है, उसमें रखा हुआ क्या, 10 ब्लैक बॉल, 10 ब्लैक बॉल और 5 वाइट बॉल। हमें probability बताना है क्या कि दो बॉल निकालना है बैक टू बैक, यानी विदाउट रिप्लेसमेंट, और दोनों के दोनों ब्लैक होना चाहिए, है ना। What is the probability that both drawn ball are black, both drawn balls are black, इसकी probability हम लोग निकालने जा रहे हैं। यहाँ हम लोग दोनों ब्लैक बॉल हो इसकी probability निकालने जा रहे हैं। तो अब देखो टोटल ब्लैक बॉल कितना है, 10 है, तो यहाँ पर लिखेंगे 10 divided by total number of black ball है कितना, 15, तो यहाँ पे आ जाएगा 15, फिर इनटू, अब जब दूसरा ब्लैक बॉल निकालेंगे तो यहाँ पे अब 9 ब्लैक बॉल बच गया है, क्योंकि विदाउट रिप्लेसमेंट रिप्लेस नहीं करना था। अब टोटल बॉल हो गया 14, तो यहाँ आ जाएगा 14। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो 2 5 जा 15 और 3 5 जा 15, सॉरी 2 5 जा 10 और 3 5 जा 15। अब ये 3 3 जा 9 हो जाएगा, तो ये कटेगा 2 7 जा 14, तो ये आ जाएगा 3/7 और ये उसका हो गया आंसर। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग अब अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13 है probability of solving a specific problem independently by A and B are 1/2 and 1/3। A और B के अलग अलग प्रॉब्लम सॉल्व करने की probability दिया हुआ 1/2 and 1/3। If both try to solve the problem independently, find the probability that the problem is solved. अगर वो दोनों अलग अलग प्रॉब्लम सॉल्व करने को बैठे तो आपको probability बताना है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए, सही ना। और दूसरा किसका probability निकालना है, exactly one of them solve the problem. अब देखो जो यहाँ पहला केस दिया हुआ है, पहले तो लिख लेते हैं कि probability ऑफ ए, ए को सॉल्व करने की probability 1/2 है और बी को सॉल्व करने की probability 1/3 है। ये दो लोग हैं ए और बी। ए प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा, इसकी probability 1/2 है, बी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा, इसकी probability 1/3 है। तो उसके ना सॉल्व करने की probability भी निकाल लेते हैं, तो पी ऑफ ए डैश निकाल लेते हैं, है ना, ए बार निकाल लेते हैं। इसका मतलब ना सॉल्व करने की, तो 1 में से 1/2 घटा देंगे तो 1 माइनस 1/2 तो कितना आ जाएगा, 1/2 ही आएगा। यानी सॉल्व कर लेंगे probability 1/2, नहीं सॉल्व करने की probability 1/2 ए के लिए। अब बी के लिए बात करते हैं, तो बी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाएगा, इसकी probability है 1 माइनस 1/3, तो ये आ जाएगा 2/3, सही है। अब यहाँ जो पहला क्वेश्चन है प्रॉब्लम will solve, है ना, पहला है the problem is solve, the problem is solve, the problem is solve. देखो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए, इसकी क्या probability है। तो देखो ऐसा हो सकता है कि ए ने सॉल्व किया और बी ने सॉल्व नहीं किया, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, किसी एक ने भी सॉल्व किया तो। या फिर ये हो सकता है कि ए ने सॉल्व नहीं किया, बी ने सॉल्व कर दिया, या फिर ये हो सकता है दोनों ने प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। तो तीनों ही केस में प्रॉब्लम सॉल्व हो जा रहा है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे probability किसका, problem is solve, Problem is solved, problem solve हो जाए इसकी क्या probability है। तो देखो हम लोग ये बोलेंगे कि ए ने सॉल्व कर दिया और इनटू में बी ने सॉल्व नहीं किया, नहीं किया मतलब बी पे बार, या फिर या मतलब प्लस कि ए ने सॉल्व नहीं किया और बी ने प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया, सही ना, या फिर ए ने भी सॉल्व कर दिया प्रॉब्लम और बी ने भी प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। आप तीनों ही केसेस में देखोगे प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है और हमें यही probability निकालना था, problem is solve, problem solve हो जाना चाहिए, चाहे ए करे या बी करे या दोनों करे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इसको सॉल्व कर देंगे तो सॉल्व करने की probability ए का कितना है 1/2 इंटू में बी बार कितना दिया 2/3 और यहाँ पे probability ऑफ ए डैश दिया हुआ 1/2 और probability ऑफ बी है 1/3 और यहाँ पे probability ऑफ ए है 1/2 और इसके लिए 1/3। इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा 2/6 प्लस यहाँ 1/6 प्लस 1/6। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम आ जाएगा 6, ऊपर आ जाएगा 2 प्लस 1 3 और 1 4, तो 4 आ जाएगा, 2 2 जा 4 और 3 2 जा 6, तो आंसर आ जाएगा 2/3 और ये इसका हो गया आंसर। ये तो पहला केस था। दूसरा केस ये है, दूसरा में हमें बताना है क्या, exactly one of them solve the problem, है ना, एग्जैक्टली। तो आप यहाँ पर निकालेंगे probability निकालेंगे इसका, exactly one of them, one of them solve the problem, solve the problem, किसी एक के द्वारा, है ना, किसी एक के द्वारा ही सॉल्व होना चाहिए प्रॉब्लम, दोनों के द्वारा नहीं, किसी एक के द्वारा। तो देखो हम लोग ऐसे लिखेंगे, ए ने सॉल्व किया और बी ने सॉल्व नहीं किया, तो देखो एग्जैक्टली एक के द्वारा प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है, या फिर ए ने सॉल्व नहीं किया और बी ने प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। बस यही दो केसेस हो सकता है, या तो ए सॉल्व करे या तो बी सॉल्व करे, लेकिन दोनों सॉल्व नहीं करना चाहिए, है ना। एग्जैक्टली वन ऑफ देम, किसी एक से ही प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए। पी ऑफ ए कितना दिया हुआ 1/2, पी ऑफ बी बार कितना है 2/3 plus P of A bar कितना है 1/2, पी ऑफ बी कितना है 1/3। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 2/6 प्लस 1/6, बोले तो 3/6, ये आ जाएगा 1/2 और ये हो गया इसका आंसर। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 है, a die is tossed thrice, find the probability of getting an odd number at least one. देखो एक डाई को 3 बार टॉस किया गया, सही ना, हमें ये बताना है कि probability बताना है किसका, एन ऑड नंबर, है ना, एटलीस्ट वन, कम से कम एक ऑड नंबर आना चाहिए, इसकी क्या probability है। तो अब ध्यान से सुनो, 3 डाई को हमने अगर टॉस किया, है ना, तीन डाई को टॉस करेंगे तो जो मान लो कि पहले डाइस हमने टॉस किया उसमें कुछ भी आ सकता है, फिर मैंने दूसरी बार डाई को टॉस किया, यहाँ पे भी कुछ भी आ सकता है, तीसरी बार हमने डाई को टॉस किया, यहाँ भी कुछ भी आ सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि ए में जो इवेंट है या बी में जो इवेंट होगा या सी में जो इवेंट होगा, यानी तीनों केस में जो इवेंट होंगे वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होंगे। पहले वाले टॉस में क्या आया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सेकंड वाले में क्या आएगा, या फिर सेकंड वाले में क्या है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब ये हुआ कि तीनों केस में जो इवेंट होने वाला है वो क्या होगा, इंडिपेंडेंट इवेंट होगा। तो यहाँ पे तीनों केस में जो इवेंट आने वाला है वो इंडिपेंडेंट आने वाला है, चाहे वो फर्स्ट टॉस में मिले, चाहे सेकंड, चाहे थर्ड। तीनों केस में जो हमारा इवेंट होगा वो इंडिपेंडेंट इवेंट होगा। और जैसे ही मैंने समझ लिया कि अगर इंडिपेंडेंट इवेंट है तो तीनों का जो इंटरसेक्शन होगा, A intersection B intersection C, इसको हम P of A into P of B into P of C लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीनों क्या है, इंडिपेंडेंट इवेंट है। चलिए अब यहाँ बोला गया कि एटलीस्ट वन ऑफ, इसमें आना चाहिए एक ऑड नंबर, कम से कम एक ऑड नंबर आना चाहिए। तो कम से कम एक ऑड नंबर आने का मतलब ये हुआ कि या तो फर्स्ट टॉस में एक ऑड नंबर आ गया, या तो सेकंड में आ सकता है, या तो थर्ड में, या फिर ऐसा हो सकता है कि फर्स्ट सेकंड दोनों में ऑड आए, या फिर ये हो सकता है सेकंड थर्ड में आए, या ये हो सकता है कि थर्ड फोर्थ में आए, सॉरी फर्स्ट और थर्ड में आए। तो बहुत सारे ये कॉम्बिनेशन बन सकता है। तो हम लोग ऐसा सोचते हैं कि क्यों ना ऐसा सोचा जाए कि फर्स्ट थ्रो में भी इवन नंबर नहीं आया है ना, बात यहाँ पे इवन की हो रही है नहीं, ऑड नंबर की हो रही है। तो मान लो कि फर्स्ट टॉस में भी ऑड नंबर नहीं आए, क्या आए, इवन नंबर आया। सेकंड टॉस में भी इवन नंबर आ गया, थर्ड में भी इवन आ गया, मतलब किसी में भी इवन नहीं आया। ये हम लोग अगर निकाल लें तो 1 में से माइनस कर देंगे तो वो सभी कॉम्बिनेशंस आ जाएगा जहां पे कम से कम एक बार ऑड नंबर आया होगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं कि probability पहले किसका निकाल लेते हैं कि ऑड नंबर तीनों में नहीं आए, इसकी क्या probability है, सही ना। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे तीन बार जब टॉस करेंगे तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस कितना हो जाएगा, 6 के पावर 3 हो जाएगा। इसको आप करोगे 6 इंटू 6 इंटू 6 यानी कि 216 आ जाएगा, सही ना। तो total number of sample space 216 हो गया, ठीक है ना। अच्छा, अब हम ये देखने वाले हैं कि तीनों में ऑड नंबर नहीं आके इवन नंबर, यहाँ पे पूछा है कि एटलीस्ट ऑड नंबर है ना, एटलीस्ट वन, कम से कम एक ऑड नंबर आना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे उल्टा काम कर रहे हैं क्या, कि तीनों में ऑड नंबर नहीं आए, तीनों में ऑड नंबर नहीं आए उसकी क्या probability है, और 1 में से माइनस कर देंगे उसको तो वो सभी का probability निकल जाएगा जिसमें कम से कम एक बार ऑड नंबर आया होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग probability निकालने जा रहे हैं क्या कि all All tossed gives even number, even number. तीनों टॉस में हमें क्या मिला, इवन नंबर मिला। इसकी probability हम लोग निकाल लेते हैं पहले। तो अब देखो यहाँ पे तीनों बार जब टॉस करेंगे तीनों इंडिपेंडेंट इवेंट है। तो अब आप बताओ कि फर्स्ट टॉस में भी इवन आना चाहिए, सेकंड टॉस में भी इवन, थर्ड में भी इवन। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें क्या निकालना है कि फर्स्ट टॉस में इवन नंबर आने की probability कितना होगा। तो फर्स्ट टॉस में इवन नंबर आने की probability हो जाएगा 3/6। अब आप बोलोगे कैसे, तो देखो इवन नंबर कितने होते हैं, 2 4 6, यही तीन होते हैं। तो नंबर ऑफ इवेंट ऊपर रख दिए और नंबर ऑफ सैंपल स्पेस से डिवाइड कर दिए। ये फर्स्ट टॉस के लिए था। सेकंड टॉस के लिए भी कितना हो जाएगा 3/6, थर्ड टॉस के लिए भी कितना हो जाएगा 3/6। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 3 के पावर 3 और 6 के पावर 3 आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर से आ जाएगा कितना 27 और नीचे आ जाएगा कितना 216, सही ना। तो ये आ गया क्या, तीनों पे इवन नंबर आने की probability. अब हम लोग यहाँ पे probability निकालेंगे किसका, at odd number comes at least one, at least one, कम से कम एक बार ऑड नंबर आना चाहिए। ये कैसे निकालेंगे, तो 1 में से हम उसको माइनस कर देंगे जिसमें तीनों में ऑड नंबर नहीं था, सब में इवन था। तो जो बच जाएगा वो क्या होगा, सब में कम से कम एक ऑड आएगा। तो probability ऑफ क्या, all tossed gives even number, है ना, all tossed gives even number, even number. तो यहाँ पे 1 माइनस क्या कर देंगे 27/216, बस। अब इसको सॉल्व कर देंगे, हमारा रिक्वायर्ड probability आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा 216, ये आ जाएगा 216 माइनस 27। इसको सॉल्व करेंगे तो नीचे आएगा 216, यहाँ पे 16 में से 7 गया, 7 कितना बच जाएगा, 9 7 16, है ना, 9 7 16 यानी कि 9 बच जाएगा। फिर बचेगा 0, 0 में से 2 गया 8 और यहाँ पे 89 बच जाएगा, ठीक है ना। तो फिर से चेक कर लेते हैं, सॉरी 189 बचेगा, 189, 9 7 16 के 6 बाकी 1, 8 1 9 2 11 के बाकी 1 2, सही ना, 189 आ गया। अब इसको हम लोग और काटने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पे 3 से कटेगा दोनों, 3 से कटेगा तो कितना, अच्छा 9 से काट के देखें क्या, हाँ 9 से भी कट जाएगा, 9 2 जा 18, 9 1 जा 9, 9 से इसको काटते हैं तो 9 2 जा 18, 18 19 20 21, 3 और 6, 9 चौका 36, सही ना। फिर और भी कटेगा ये कितने बार में, 3 से, है ना, 7 तिया 21 और 8 तिया 24, यानी कि 7/8 इसका आंसर हो जाएगा, है ना, जिसमें कम से कम एक बार ऑड नंबर जरूर आएगा। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे।
तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 है, two balls are drawn at random without replacement from a box containing 10 black and 8 red ball. Find the probability that both balls are red, first ball is black and second is red. देखो 15 नंबर में क्वेश्चन में दिया हुआ है कि two balls are drawn at random with replacement. इस बार बॉल को जब हम निकालेंगे तो उसको वापस रख देंगे, यानी कि रिप्लेसमेंट है, रिप्लेस कर देना है फिर से। 10 ब्लैक एंड 8 रेड बॉल, एक बॉक्स है जिसमें 10 रेड बॉल है और 10 सॉरी यहाँ पे 10 ब्लैक एंड 8 रेड बॉल है, 10 ब्लैक और 8 रेड बॉल है, ठीक है, 10 ब्लैक है एंड 8 रेड बॉल है। Find the probability that both ball are red. पहला में ये निकालना है बोथ बॉल are red, दोनों रेड होना चाहिए। यहाँ पे बोला यह गया है कि बॉल जब हम निकालेंगे तो रिप्लेस कर देंगे विद रिप्लेसमेंट, सही ना, बॉल निकालना है फिर रख देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितना बॉल निकालना है, 2 बॉल्स are drawn, 2 ball निकालना है, सही ना, और दोनों को दोनों क्या होना चाहिए, बोथ are red, तो दोनों रेड होना चाहिए। तो हम लोग कैसे निकालेंगे, तो probability of both balls are red. तो देखो जब हम लोग पहला बॉल निकालेंगे तो वो क्या होना चाहिए, रेड, तो रेड बॉल कितना है 8, तो 8 by total number of ball कितना 18 आ गया। अब हमने जो बॉल निकाला उसको वापस रख देंगे तो वापस से फिर 8 बॉल ही रह जाएगा रेड बॉल, तो 8 ऊपर रह जाएगा और 18 टोटल नीचे आ जाएगा। इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पे कटेगा 9 2 जा 18, सॉरी 4 2 जा 8 और 9 2 जा 18, यहाँ भी 4 2 जा 8, 9 2 जा 18, तो यहाँ पे 16 9 9 जा 81, 16 बाई 81 इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड केस है first ball is black and second is red. First ball is black, probability of first ball is black and second is red. देखो पहला ब्लैक होना चाहिए, first ball is black and second is red, तो पहला ब्लैक होना चाहिए दूसरा रेड होना चाहिए। तो सुनना, पहले ब्लैक निकालेंगे तो ब्लैक कितना है 10, तो 10 बाई 18 हो जाएगा probability, सही ना। फिर इनटू, अब हमने जो बॉल निकाला उसको फिर से रख देंगे तो फिर से बॉल में कोई फर्क नहीं पड़ा। अब हमें रेड निकालना तो रेड कितना है 8, तो 8 बाई 18 हो जाएगा, 17 नहीं होगा क्योंकि बॉल हमने निकाला वापस रख दिया है, तो टोटल बॉल 18 ही रह जाएगा। तो ये हो गया सॉल्व। फर्स्ट बॉल हमने निकाला ब्लैक, सेकंड निकाला क्या रेड। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा कितना, 8 से कटेंगे 4 2 जा 8 और 9 2 जा 18, यहाँ फिर से कटेगा 5 2 जा 10 और 9 2 जा 18, तो 20 बाई 9 9 जा 81, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर 16 बाई 81 था, इसका 20 बाई 81। अब तीसरा पूछा गया क्या, तीसरा है one of them is black and other is red, है ना। Probability of one of them is black and other is red, and other is red. देखो एक ब्लैक होना चाहिए, एक रेड होना चाहिए। इसका मतलब जो पहला बॉल आए या तो वो रेड हो सकता है और दूसरा बॉल ब्लैक हो सकता है, या फिर पहला ब्लैक दूसरा रेड हो सकता है। तो यहाँ पे दो चीजें आ जाएगा। तो देखो हम लोग ऐसे निकालेंगे क्या कि पहले हम निकाल लेते हैं ब्लैक बॉल। तो ब्लैक बॉल निकालने की probability कितना 10/18 हो जाएगा इंटू, अब दूसरा निकालेंगे रेड, रेड कितना 8, 8/18 हो जाएगा, क्योंकि हम लोग बॉल को रिप्लेस कर दे रहे हैं। या फिर पहला जो बॉल है वो ब्लैक ना होकर के रेड हो जाए तो 8/18 हो जाएगा, और दूसरा हो जाए ब्लैक तो 10/18 हो जाएगा, है ना। पहला ब्लैक दूसरा रेड, या फिर पहला रेड दूसरा ब्लैक, ये हो सकता है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा 5 2 जा 10 और 9 2 जा 18, 4 2 जा 8, 9 2 जा 18। सेम केस यहाँ भी, यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी ये हो जाएगा 4 2 जा 8, 9 2 जा 18 और 5 2 जा 10, 9 2 जा 18। तो यहाँ से भी 20/9 9 जा 81, यहाँ भी आएगा, यहाँ भी 20/81 आएगा, तो यह आ जाएगा 40/81। तो ये इसका आंसर हो गया। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 है, in a hostel 60% of the student read Hindi newspaper, 40% read English newspaper and 20% read both Hindi and English newspaper. A student is selected at random. Find the probability that she read neither Hindi nor English newspaper. देखो कुछ डेटा दिया हुआ है, इस डेटा को हम लोग पहले लिख लेते हैं, ठीक है ना। तो देखो क्वेश्चन नंबर 16 में क्या दिया हुआ है कि जो ए न्यूज़पेपर पढ़ने वाले in hostel 60% of them student read Hindi. अच्छा दो ही न्यूज़पेपर है, ऐसा करते हैं इसको हम लोग वेन डायग्राम से बनाते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा। देखो वेन डायग्राम से फटाफट बन जाएगा। ये हमने लिया वेन डायग्राम, यानी कि टोटल स्टूडेंट इसी के अंदर आएंगे। अब दो टाइप का न्यूज़पेपर है, एक है हिंदी और एक है इंग्लिश, है ना। तो ये हिंदी न्यूज़पेपर है और ये इंग्लिश न्यूज़पेपर है। और जब भी इस तरह से हम लोग क्वेश्चन बनाते हैं तो सबसे पहले बीच वाले को फिल करते हैं। बीच वाले बोलने का मतलब कि हिंदी एंड इंग्लिश दोनों पढ़ने वाले कितने परसेंट है। तो यहाँ पे दोनों पढ़ने वाले हैं 20% read both Hindi and English, तो यहाँ पे 20 आ जाएगा। और यहाँ जो भी बात हम लोग कर रहे हैं वो परसेंटेज की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा 20% ये हो गया। अच्छा तो इसको लिख ही देते हैं कि परसेंटेज में है ना, ये परसेंटेज में है 20%। अब देखो यहाँ पे बोला गया था 60% ऑफ स्टूडेंट रीड हिंदी, तो 60% हिंदी पढ़ते हैं, तो इस सर्कल में होना चाहिए था 60%, तो इस सर्कल में ऑलरेडी 20% हो चुका है, तो बचा कितना 40%, यानी 40% ऐसे हैं जो सिर्फ हिंदी पढ़ते हैं, और 40 प्लस 20 60% ऐसे हैं जो हिंदी पढ़ते हैं, है ना, ये मतलब होता है।
अच्छा, आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है 40% रीड इंग्लिश न्यूज़पेपर। देखो इंग्लिश न्यूज़पेपर 40% है, तो 20% पहले से, तो बचा 20%, तो 20% इसमें आ जाएगा जो ओनली इंग्लिश पढ़ते हैं, इसका मतलब ये हुआ। अच्छा, टोटल होना चाहिए था कितना, 100%। आप देखो ये टोटल कितना है, तो 40 20 60 और 20 80, 80% है, यानी 20% ऐसे हैं जो इन दोनों में से कोई भी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, तो उसको हमने बाहर रख दिया। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है वो सुनना कि find the probability that she read neither Hindi nor English newspaper, ना ही हिंदी न्यूज़पेपर ना ही इंग्लिश न्यूज़पेपर, है ना। तो यहाँ पे probability निकालना है, read neither Hindi newspaper, NP लिख देता हूँ, ठीक है, newspaper nor English newspaper, English newspaper. ना ही वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ता हो ना ही इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ती है, इसका probability कितना होगा। तो ऐसे 20% है, तो यहाँ पे आ जाएगा 20%, यानी कि 20/100 हो जाएगा, परसेंटेज को हमने कन्वर्ट कर दिया, तो ये आ जाएगा 1/5, यानी कि probability आ गया 1/5। मतलब ये उन लोगों की probability है जो ना ही हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ना ही इंग्लिश, तो वो क्या आएंगे, दोनों सर्कल से जो बाहर होगा वो कुछ भी नहीं पढ़ते हैं। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है if she read Hindi newspaper, अगर वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ती है, है ना, if she read Hindi newspaper find the probability that she read English newspaper. यहाँ पे पहले गिवन है कि वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ती है, तो इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ने की probability निकालना है। तो ये Conditional probability हो गया कि जो गिवन है उसको हम नीचे रखेंगे और जो हमारा निकालना है probability उसको हम ऊपर रखेंगे। तो यहाँ पे बोला गया क्या कि सी रीड हिंदी न्यूज़पेपर, है ना, लिखा हुआ है कि if she read Hindi newspaper, अगर वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ती है तो इसका मतलब ये निकालना है, if she read Hindi newspaper, Hindi newspaper, है ना, एनपी लिख देता हूं मैं शॉर्ट फॉर्म में, Hindi newspaper, Hindi newspaper, find the probability she read Hindi newspaper, है ना, फाइंड। तो यहां पे हम लोग probability निकाल रहे हैं ना, तो probability निकालना है किसका, probability read English newspaper, English newspaper, सही ना। अगर वो हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ती है तो इंग्लिश न्यूज़पेपर वो पढ़ेगी, इसका क्या चांसेस है। तो ये Conditional probability है कि जो गिवन जो गिवन उसको नीचे लिखेंगे। तो हिंदी न्यूज़पेपर टोटल कितना हो गया, हिंदी हो गए टोटल कितना, ये हिंदी वाला सर्कल है, तो 40 प्लस 20 यानी कि 60 हो गया, है ना, 60%। अच्छा, अब probability read English newspaper, तो अब देखो जो गिवन है उसके अंदर ये इंग्लिश ढूंढना होता है, जो नीचे गिवन है यानी कि हिंदी दिया हुआ था तो उसके अंदर कितना इंग्लिश है उसको ऊपर लिखेंगे। तो हिंदी ये है, इसके अंदर इंग्लिश कितना है, तो इसके अंदर इंग्लिश 20 है, तो यहाँ पर लिखेंगे 20 बस। अब इसको सॉल्व कर देंगे, आंसर हो जाएगा। तो 20 तिहाई 60 यानी कि 1/3 इसका probability आ जाएगा। ये Conditional probability था। अच्छा, अब हम लोग तीसरे पे बात कर लेते हैं। तीसरा क्या बोला गया, if she read English newspaper, फिर से Conditional probability कि अगर वो इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ती हैं तो find the probability that she read Hindi newspaper, है ना। तो यहाँ पे probability निकालना है, if she read English newspaper, English newspaper, तो probability बताना है किसका, तो probability of read Hindi newspaper, Hindi newspaper, है ना। ये दिया हुआ है कि वो इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ती है, तो इंग्लिश पढ़ने वाले कितने परसेंट है, तो इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ने वाले 40% है ना, टोटल आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 40। अब उसके अंदर हिंदी कितने पढ़ने वाले, तो 20 है, तो यहाँ पर आ जाएगा 20। तो सॉल्व करेंगे तो 1/2, और ये हो गया इसका आंसर। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, है ना। तो ये तीनों केस कंप्लीट हुआ, है ना, ये तीनों केस कंप्लीट हुआ। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 है, given that E and F are event such that probability of A, यहाँ पे गिवन है probability of E is equal to 0.6, ये वैल्यू दिया है 0.6, P of F दिया है, P of F is equal to 0.3 and P of E intersection F, P of E intersection F ये वैल्यू दिया है 0.2, 0.2। Find P of E by F, तो probability of E by F ये वैल्यू निकालना है, ठीक है। अच्छा, एक और है P of E by F, probability of F by E, है ना, E by F और F by E, ये दोनों निकालना है। तो ये है Conditional probability. यहाँ पे आपको थ्योरम कौन सा यूज होगा कि probability of A intersection B is equal to होता है probability of A plus probability of B minus probability of A union B, है ना। और अगर आप यूनियन निकालते हो probability of A union B, तो इसका फॉर्मूला होता है probability of A plus probability of B और minus probability of A intersection B, सही ना। यही दो रिजल्ट आपको हमेशा याद रखना है, इसी का यूज यहाँ पे होगा।
और यहाँ पे ए भी याद रखना कि ए गिवन बी दिया हो तो इसका फॉर्मूला होता है पी probability ऑफ ए और बी का इंटरसेक्शन, ए और बी का इंटरसेक्शन जो नीचे है उसी का probability, probability ऑफ बी, ये होता है फार्मूला। तो ये कुछ फार्मूला आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो probability of E by F निकालना है, तो इसका फार्मूला हो जाएगा probability of E intersection F। तो देखो ई इंटरसेक्शन एफ गिवन है और probability ऑफ एफ वो भी गिवन है, है ना, तो ये तो सॉल्व हो जाएगा बहुत आसानी से। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पहला निकालते हैं probability of E intersection sorry E by F, इसका फॉर्मूला हो जाएगा probability of E intersection F divided by probability of F हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो ई इंटरसेक्शन एफ कितना है 0.2 है, divided by probability of F कितना है, probability ऑफ एफ है 0.3, इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा 2/3 इसका आंसर हो जाएगा। अगर मैं ये सेम चीज़ें दूसरे पे बात करूँ कि एफ बाई ई निकालना है तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा probability of F intersection E और divided by probability of E हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखो ई इंटरसेक्शन एफ हो या एफ इंटरसेक्शन ई हो, दोनों एक ही बात है, तो यहाँ पे 0.2 आ जाएगा और डिवाइडेड बाय 0.6 आ जाएगा, तो यह आ जाएगा 2/6 बोले तो 1/3 इसका आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 में है compute P of A by B if P of B is ना और P of A intersection B। देखो यहाँ पे P of A by B निकालना है, ए बाई बी निकालना है यानी Conditional probability निकालना है। और क्या दिया हुआ, पी ऑफ बी दिया हुआ है, पी ऑफ बी दिया हुआ है 0.5 और P of A intersection B, P of A intersection B ये है 0.32, 0.32, सही है। तो P of A by B निकालना है, तो देखो P of A by B का फॉर्मूला क्या होगा, P of A intersection B वो दिया हुआ है, पी ऑफ बी भी दिया हुआ है, तो बस फॉर्मूला अप्लाई कर देना, ये सॉल्व हो जाएगा। P of A by B का फॉर्मूला क्या होगा, P of A intersection B, इन दोनों का intersection divided by P of B, है ना। इसका वैल्यू दिया हुआ है कि 0.32 और पी ऑफ बी का वैल्यू कितना है 0.5, 0.5, यहाँ जीरो लगा दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये कट जाएगा। अब इसको काटेंगे तो कितना बार में, तो ये 16 दूनी 32 और 25 दूनी 50, तो हो जाएगा आंसर 16/25 इसका आंसर हो जाएगा, सही ना। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर देखेंगे 19 नंबर। तो क्वेश्चन नंबर 19 है evaluate P of A union B, है ना। तो probability of A union B हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। अच्छा, और 2 इंटू probability ऑफ ए, यहाँ पे एक चीज और दिया हुआ है, 2 into P of A is equal to P of B is equal to is equal to 5/13, 5/13, ठीक है। And P of A by B is equal to 2/3 and P of A by B is equal to 2/5 है, 2/5, ये गिवन है। तो ये कुछ डेटा गिवन है, हमें निकालना है P of A union B। तो देखो P of A union B निकालने के लिए क्या चाहिए, P of A plus P of B minus P of A intersection B। तो यहाँ पे P of A intersection B नहीं पता है। यहाँ पे देखो P of B की वैल्यू 5/13 हो जाएगा। यहाँ पे P of A की वैल्यू निकालेंगे तो ये 2 इधर डिवाइड कर देंगे तो 5/26 हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं निकालूं कि P of A कितना आ जाएगा, तो इस वाले रिलेशन का यूज करके देखो ये दोनों जब बराबर करेंगे तो P of A की वैल्यू कितना आ जाएगा, 2 डिवाइड में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 5/26। और P of B तो आपको डायरेक्ट दिख रहा होगा, ये दोनों बराबर है, तो P of B कितना है 5/13 है। और वहां पे P of A by B दिया हुआ है 2/5, तो उसी को लेकर चलते हैं कि probability of A by B is equal to कितना है 2/5 है। तो यहाँ देखो probability of A by B का मतलब होता है probability of A intersection B divided by probability of B is equal to कितना 2/5। अब इसका वैल्यू तो पता नहीं है, इसका वैल्यू पता है कितना, इसका वैल्यू पता है 5/13। तो यहाँ रख देंगे probability of A intersection B upon ये हो जाएगा 5 और जो 13 है वो चला जाएगा ऊपर, तो ऊपर आ जाएगा 13, यहाँ पे आ जाएगा 2/5। तो अब देखो अगर हम लोग निकालें probability of A intersection B, A intersection B, तो क्या आएगा, ये 13 मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में आ जाएगा, तो 2 अपॉन में 5 इंटू 13, और ये जो 5 डिवाइड में इधर मल्टीप्लाई में हो जाएगा इंटू 5, ये और ये कट जाएगा तो 2/13 आ जाएगा, 2/13। लेकिन हमें निकालना है probability of A union B, तो अब हम लोग निकालना शुरू करेंगे। A union B is equal to क्या होता है formula, P of A plus P of B minus P of A intersection B, और सभी का वैल्यू पता है। P of A कितना है, P of A है 5/26 और प्लस P of B कितना है 5/13 minus P of A intersection B कितना है 2/13 है ना। सभी की वैल्यू पता है, रख दिए। एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आएगा 26, यहाँ पे क्या आएगा 5 प्लस 10 आ जाएगा माइनस 2 2 जा 4, तो आएगा 15, 15 में से 4 गया 11, 11/26 इसका आंसर होगा। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 है, if P of A is equal to 6/11, P of B is equal to 5/11 और P of A union B is equal to 7/11, find। अच्छा दो तीन चीजें निकालना है, तो पहले गिवन लिख लेते हैं। गिवन में क्या है, गिवन P of A दिया हुआ है 6/11, P of B is equal to P of B 5/11, 5/11 और P of A by B, sorry A union B, A union B यहाँ पर दिया है 2/11, 2/11, सॉरी 7/11, 7/11 ये वैल्यूज दे रखा है, ठीक है। और इसमें तीन क्वेश्चन है। पहला है कि P of A intersection B बताइए, पहला है P of A intersection B बताइए क्या होगा। तो देखो P of A intersection B निकालने के लिए तो फार्मूला होता है क्या कि P of A plus P of B minus P of A union B। इसमें वैल्यू रख देंगे तो P of A की value 6/11 plus P of B की value 5/11 minus P of A union B की वैल्यू 7/11। इसको सॉल्व करेंगे 11 LCM आ जाएगा तो 6 5 11, 11 में 7 गया 7 4 11, 4/11 इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड नंबर, सेकंड में निकालना probability of A by B, तो इसका भी तो फार्मूला होता है ना कि इन दोनों का probability का इंटरसेक्शन लेंगे, ए इंटरसेक्शन बी डिवाइड करेंगे पी ऑफ बी से, पी ऑफ बी से, बस इसमें वैल्यू रख देंगे। तो P of A intersection B दिया हुआ है, सॉरी हमने निकाला है ए इंटरसेक्शन बी कितना 4/11, तो 4/11 ऊपर आ जाएगा। पी ऑफ बी कितना है 5/11, तो ये जाएगा 5/11, तो इसको लिख सकते हैं 4/11 और ये उल्टा होकर मल्टीप्लाई हो जाएगा 11/5, 11 11 कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा 4/5, ये इसका आंसर हो जाएगा। थर्ड नंबर देखो P of B by A, third number बोला गया है कि P of A by B निकालिए, सॉरी बी बाई ए निकालिए, है ना, बी गिवन ए। तो अब देखो इसका फॉर्मूला क्या होगा, probability of B intersection A और अपॉन probability ऑफ ए हो जाएगा इसका फार्मूला। अब देखो बी इंटरसेक्शन ए हो या ए इंटरसेक्शन बी हो, दोनों बात एक ही है, तो इसका वैल्यू क्या था 4/11, तो यहाँ देखेंगे कितना 4/11 और नीचे आ जाएगा पी ऑफ ए, तो ये हो जाएगा 6/11, 11 11 कट जाएगा, 4/6 बचेगा, यानी कि 2/3 इसका आंसर हो गया। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पे रोकते हैं, अगले वीडियो में हम लोग इससे आगे के क्वेश्चंस करेंगे।